Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश जो उनकी बुक है Vistas, उसका chapter number two The_tiger_king, इसके Question Answers हम देखने जा रहे हैं। कहानी सभी को याद ही है कि एक प्रतिबंधपुरम के एक राजा थे जो जब उनका जन्म हुआ था तो वहाँ के जो, अ, एस्ट्रोलॉजर थे उन्होंने भविष्यवाणी करी थी कि राजा की मृत्यु टाइगर के हाथों होगी। तो राजा दस दिन के जब थे, अ, यानी कि छोटे बच्चे थे, तभी से उन्होंने प्रण लिया था कि वो, अ, टाइगर को मारना स्टार्ट करेंगे। और एस्ट्रोलॉजर ने उनको बताया था कि सोवा टाइगर उनके लिए खतरनाक हो सकता है, उनको सोवे टाइगर से सावधान रहना चाहिए। तो निन्यानवे, अ, टाइगर राजा ने जैसे तैसे मार दिए और सोवा टाइगर भी उन्होंने उसको शूट तो किया, लेकिन जो टाइगर था वो उनसे मरा नहीं था। बाद में उनके, अ, जो सर्वेंट्स थे उन, उन्होंने उस टाइगर को मार दिया था। और फिर बाद में, अ, राजा ने एक लकड़ी का खिलौना जो टाइगर है उसको खरीदा और उसी का जो रफ सरफेस थी उसी में से एक उनको थोड़ा सा कोई चुभ गया, वो लकड़ी थी जो, और उससे उनकी बाद में घाव, अ, जो बिगड़ गया और उससे उनकी मृत्यु हो गई। तो ये हमारा पूरा, अ, चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है। हालांकि मैंने आपको बहुत शॉर्ट में इसको बता दिया, लेकिन कहानी मेरे हिसाब से आप सभी को याद होगी। तो चलिए अब हम इसके Question Answers देखते हैं और जो भी चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, who is The_tiger_king, why does he get that name? कि टाइगर किंग कौन है और उनको यह नाम क्यों मिलता है। तो देखते हैं, the Maharaja of Pratibandhapuram is The_tiger_king, कि जो, अ, प्रतिबंधपुरम के जो महाराजा है वही टाइगर किंग है। He got that name because at the time of his birth astrologers predicted that he would die due to a tiger. कि उनको यह नाम इसलिए मिला क्योंकि उनके जन्म के समय भविष्यकर्ताओं ने भविष्यवाणी करी कि उनकी मृत्यु टाइगर के कारण होगी, बाघ के कारण होगी। So when he grew up, इसलिए जब वो बड़े हुए, he decided to kill all the tigers and came to be known as The_tiger_king. उन्होंने निर्णय लिया कि वो सारे टाइगर्स को मार देंगे और तभी से वो प्रसिद्ध हो गए टाइगर किंग के रूप में। He killed 99 tigers but the 100 tiger, a wooden one, was instrumental in his death. उन्होंने निन्यानवे टाइगर तो मार दिए, लेकिन जो सोवा टाइगर जो कि एक खिलौना था लकड़ी का, वो उनकी मृत्यु में सहायक बना। देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, what did the royal infant grow up to be, यानी कि जो, अ, राजकुमार है वो बड़े होकर के क्या बने।
तो देखते हैं इसका उत्तर। The royal infant grew up into a tall strong young man, यानी कि जो छोटा राजकुमार है वो बड़ा होकर के बहुत ही एक मजबूत व्यक्ति बना। He was brought up in the English environment, उनकी जो पूरी शिक्षा दीक्षा हुई वो अंग्रेजी वातावरण में ही हुई। He drank milk of a white cow, was taken care by an English nanny, यानी कि वो जिस गाय का दूध पे पीते थे वो भी, अ, इंग्लिश थी, यानी कि वो विदेशी थी। Tutored in English by an English man, और उनकी शिक्षा दीक्षा भी इंग्लिश में ही हुई और इंग्लिश मैन यानी कि अंग्रेज के द्वारा ही हुई। सा ओनली इंग्लिश फिल्म, और केवल उन्होंने इंग्लिश फिल्म ही देखी। At the age of twenty he was declared the king, और 20 साल की उम्र में उनको महाराजा घोषित कर दिया गया। यानी कि उनकी सारी पढ़ाई, अ, जो हुई, शिक्षा दीक्षा, उनका बचपन, अ, सब कुछ, अ, अंग्रेजियत में ही हुआ है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, अ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 3 नंबर में इसको पूछा जा सकता है। देखते हैं क्या प्रश्न हमारा। What is the author's indirect comment on subjecting innocent animals to the wilfulness of human beings, कि जो लेखक है उनका इनडायरेक्ट कमेंट क्या है जो मासूम जानवर, अ, को मनुष्य अपने, अ, मनमानी के लिए मारता है। तो देखते हैं क्या इसका उत्तर। For centuries innocent animals have been subjected to the wilfulness of human beings, यानी कि शताब्दियों से मासूम जानवरों को, अ, मारा गया है मनुष्य की मनमानी के लिए। Man has been killing animals for sport, meat or organs of body, यानी कि मनुष्य लगातार मारता आ रहा है जानवरों को स्पोर्ट्स के लिए, मांस के लिए या फिर बॉडी ऑर्गन के लिए, जैसे हाथी के दांत हो गए, गेंडे का सींग हो गया, इस इन्हीं बातों के लिए मनुष्य जानवरों को मारता आया है। The author does not make any direct comment about it in the story, कि लेखक ने कोई सीधा कमेंट तो नहीं किया इस कहानी में। Man advances strange logic to defend even his unlawful and cruel acts, कि मनुष्य अपने बचाव में अपने, अ, गैर कानूनी कृत्यों और निर्दयी कार्यों के बचाव में भी बड़े अजीब तथ्य देता है, अजीब तर्क देता है, स्ट्रेंज लॉजिक देता है। क्या कहता है वो? जैसे कि महाराजा ने क्या कहा है, the Maharaja quotes an old saying, महाराजा कहते हैं, एक पुरानी कहावत का को उद्धृत करते हैं, वो कहते हैं you may kill even a cow in self defence, कि आप आत्मरक्षा में गाय को भी मार सकते हैं। Hence he finds no objection to kill tigers in self defence. तो महाराजा ऐसी बात करते हैं कि आप आत्मरक्षा में किसी को भी मार सकते हैं और इसलिए उनको टाइगर मारने में कोई ऑब्जेक्शन नहीं दिखता है।
It reveals not only the callousness of human beings towards wildlife but their disregard for maintaining ecological balance. और इससे साफ प्रतीत होता है कि मनुष्य कितना लापरवाह, क्रूर है जंगली जीव के प्रति, और साथ ही साथ उसे बिल्कुल भी चिंता नहीं है जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है उसको संतुलित करने की उसको कोई चिंता नहीं है कि टाइगर से भी हमारे वन्य जीव के लिए, हमारे वन्य वनों के लिए कितने जरूरी है। The extinction of tiger species in Pratibandhapuram state and the state ruled by the Maharaja's father-in-law amply illustrates the result of man's cruelty towards the, uh, towards wild animals. यानी कि जो विलुप्त हो गए टाइगर, टाइगर की प्रजाति जो विलुप्त हो गई प्रतिबंधपुरम में भी हो गई, साथ ही साथ महाराजा के जो ससुर है उनके राज्य में भी जो, अ, विल-, अ, विलोप, विलुप्त के कगार पर आ गए हैं टाइगर, वो सीधा सीधा इस बात का उदाहरण है मनुष्य की क्रुएलिटी का, अ, जंगली जानवरों के प्रति। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है which matter about the tiger king is of extraordinary interest. यानी कि टाइगर किंग के बारे में वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, ए, इंटरेस्ट की जो बात है वो क्या है, तो उनकी मृत्यु है उनकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटरेस्ट वाली बात। तो ये देखिए answer, the manner of the death of the tiger king is of extraordinary interest. यानी कि जिस प्रकार से, जिस तरीके से टाइगर किंग की मृत्यु हुई है यह बहुत ही रुचिपूर्ण है। The most fantastic aspect of his demise was that as soon as he was born astrologers had foretold that one day the tiger king would actually have to die. कि सबसे महत्वपूर्ण फैंटास्टिक पहलू जो है उनकी मृत्यु का, डिमाइस मतलब भी मृत्यु होता है, कि जैसे ही उनका जन्म होता हुआ, अ, जो एस्ट्रोलॉजर थे, भविष्यकर्ता थे, उन्होंने भविष्यवाणी करी कि एक दिन टाइगर किंग को मरना होगा। यानी कि वो जन्म तो उसका हुआ नहीं और उसके मरने की घोषणा पहले ही हो गई, भविष्यवाणी पहले ही हो गई। अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन पांचवा, why did the Maharaja ban tiger hunting in his state? कि महाराजा ने अपने राज्य में टाइगर हंटिंग यानी कि टाइगर के शिकार पर प्रतिबंध क्यों लगा दिया? क्योंकि उन्हें टाइगर मारने थे, उनको 100 टाइगर मारने हैं, यानी कि कोई दूसरा मार देगा तो फिर वो किसको मारेंगे। तो देखिए, the Maharaja had to fulfil his vow of killing 100 tigers, कि महाराजा को अपनी शपथ जो उन्होंने ले रखी थी कि वो 100 टाइगर मार देंगे उसको पूरी करना था। Therefore the tiger hunting was banned by anyone except the Maharaja, कि इसलिए टाइगर हंटिंग हर किसी के लिए बैन कर दी गई, सिर्फ महाराजा ही ऐसा कर सकते हैं। A proclamation was issued that if anyone dared to throw even a stone at a tiger, all his wealth and property would be confiscated. यानी कि एक घोषणा कर दी गई, एक सर्कुलर निकाल दिया गया कि यदि किसी ने भी साहस किया एक पत्थर मारने का भी टाइगर पर, तो उसकी सारी प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया जाएगा।
अगला प्रश्न है, why did the Maharaja double the land tax? कि महाराजा ने भूमि कर को डबल क्यों कर दिया? ऐसा क्या कारण हुआ कि उन्होंने जो वहाँ के जो उनकी प्रजा थी उन पर कर को डबल कर दिया? तो देखिए, once there come came a news of a tiger being spotted a hill side village but it turned out to be untrue. एक बार अचानक से खबर आई कि एक टाइगर को देखा गया है पहाड़ी की तरफ एक गांव के पास, किंतु ये खबर तुरंत ही गलत हो गई। यानी कि महाराजा के राज्य में टाइगर समाप्त हो गए थे, उन्हें टाइगर कहीं से भी चाहिए, तो अचानक से उनके पास खबर आती है कि भाई एक गांव में टाइगर दिखा है, और महाराजा कुछ दिन उस टाइगर को मारने के लिए वहीं जंगल में टेंट लगा लेते हैं, लेकिन टाइगर नहीं मिला। दिस इन्फ्यूरिएटेड द महाराजा, इससे महाराजा क्रोधित हो गए, and hence he doubled the land tax in order to punish the villagers for the false news. इसलिए उन्होंने इस गलत खबर के लिए गांव वालों को पनिश किया, और पनिश के रूप में उन्होंने क्या कर दिया, जो टैक्स था उसको डबल कर दिया। अगला क्वेश्चन है, how did the hundredth tiger take its revenge upon the tiger king? कि कैसे सोवे टाइगर ने अपना बदला लिया टाइगर किंग से। तो देखते हैं इसको, the real hundredth tiger was not killed by the king, यानी कि जो वास्तव में जो असली टाइगर होता है सोवा टाइगर, उसको राजा नहीं मार पाए थे, बट बाय हिज मैन, बल्कि जो राजा के जो सेवक थे उन्होंने उसको मारा था, जो शूटर थे। The wooden tiger was considered the hundredth tiger which was made by an unskilled carpenter. कि जो लकड़ी का जो टाइगर है उसी को सोवा टाइगर माना गया है, जिसको एक ऐसे कारपेंटर ने बनाया था जो अनस्किल्ड था, मतलब बहुत अच्छा, बहुत अच्छी सफाई से उसने नहीं बनाया उसको। It had silver sticking out which pierced the king's right hand, यानी कि उसमें जगह जगह पर लकड़ी इस प्रकार से छिली गई थी कि वो, अ, किल जैसी उसमें से कुछ निकल रही थी, और उसी में से एक महाराजा के दाहिने हाथ में लग गई। The king had to be operated upon to remove infected hand and died in operation. कि राजा का तुरंत ही ऑपरेशन करना पड़ा उस हाथ, अ, जो इन्फेक्टेड हैंड था उनका, और इसी में उनकी मृत्यु भी हो गई ऑपरेशन के दौरान। Thus the hundred tiger took the revenge, इस प्रकार सोवे टाइगर ने बदला लिया। Yes the prediction came true, और हाँ जो भविष्यवाणी थी बिल्कुल सही साबित हुई। यानी कि वो जो लकड़ी का जो खिलौना अपने बच्चे के लिए टाइगर किंग लाए थे अपने घर पर, उसी से ही राजा की मृत्यु हो गई। छोटी सी एक, अ, जो नुकीला, अ, जो, अ, होता है लकड़ी में से जो निकल जाता है, उसी से उनकी मृत्यु हो गई। तो ये आपके सारे Question Answer हो गए। इसी तरह हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching this video.